Hello to all my divine soul family. ये सेकंड पार्ट है Twin flame journey के स्टेजेस के बारे में। जिन्होंने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, आप पहले वो देख लें, फिर ये देखिए, वरना कुछ समझ में नहीं आएगा। Thank you so much. Stage number seven. Seven stage कैसे करेंगे? अब आपको समझ में आ गया कि मेरी एनर्जी मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। I should not waste my energy. ये आपको अंदर से बहुत अच्छे से समझ में आने लगेगा, तो आप एनर्जी को सेव करने लगोगे। Waste talking, waste friend, waste लंबा डिस्कशन, अनवांटेड टॉक, ये सब कुछ आप बंद कर दोगे। आप सिर्फ जो मतलब है वही सोचोगे, जो जानना है वही देखोगे। क्रेविंग होगी तो नॉलेज की, और जानना है, और जानना है, और जानना है, क्या क्या कमी है अब ठीक करना है, ये समझ में आपको आने लगेगा। ठीक है, और आपको ये भी समझ में आएगा inner work is only the key. ठीक है, तो आप एकदम अच्छे से इनर वर्क करोगे, अपने आप को क्लीन करोगे, अंदर से बाहर से, घर, सब कुछ। ठीक है, तो ये आप सेवन स्टेज में पहुंच चुके हो। मैंने इस टाइम पे चक्रा स्टार्ट किया था जब मैं फुल बैलेंसिंग में आ गई थी, जब मेरा रोना धोना बंद हो चुके थे। चक्रा स्टार्ट किया था और बहुत कम दिनों में मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट भी मिले थे। तो चक्रास का लिंक तो मैंने पिछले वीडियोस में दे दिया है। न्यू व्यूअर्स के लिए मैं बता दूं, आप जाके मेरे inner work part one, inner work part 2 देख लीजिए और वहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी लिंक्स है उसके अकॉर्डिंग टू इनर वर्क आप कर सकते हो। जो इस जर्नी में हो वो तो करेंगे ही, जो नहीं हो वो भी कर सकते हो, सबके लिए अच्छा है। तो अभी सेवन स्टेज में आप क्या कर रहे हो, अपना चक्रा हीलिंग स्टार्ट कर रहे हो। जैसे मैंने पहले बताया था कि आप गार्डनिंग करो, है ना, प्लांटेशन करो, उससे आपका हार्ट चक्रा ओपन होते हैं। रास्ते में जा रहे हो, डॉगीज को बिस्कुट दे दिए, ठीक है, या कुछ भी ऐसे छोटे-छोटे काम आप करते रहते हो साथ में, तो आपका चक्रा ऑटोमेटिकली एक्टिव होने लगता है। चक्रास कर लेते हो, 90 डेज कंटिन्यू करेंगे तो बहुत अच्छा है, एक बार स्टार्ट किए तो। भाइयों के लिए 90 डेज कंटिन्यू करें एंड सिस्टर्स के लिए पीरियड्स के टाइम पे 4-5 दिन रोक दे, फिर कंटिन्यू कीजिए। कंप्लीट इनर पीस फील करने लगते हो। जैसे जैसे आप नॉलेज भी लेते हो, आपका कॉन्शियसनेस भी हाई होते हुए आपको समझ में आ रहा है। मतलब पहले जो आप समझ नहीं पा रहे थे, अब आपको सब कुछ क्लियर पिक्चर दिखाई देने लग जाता है। यूनिवर्सल लॉ और वो सारे चीज़ों को समझना शुरू कर देते हो। जो भी हो रहा है because of a great reason behind, ये आपको अच्छे से समझ में आने लग जाते हैं। आप कंप्लीटली सरेंडर कर चुके होते हो गॉड को, आपको ट्रस्ट आ जाते हैं आप इस टाइम पे गॉड से बात भी कर रहे होते हो, अलाइनमेंट में आने लगते हो, तो आप जो शिव शक्ति है वो बैलेंस करने लगते हो। सेवन स्टेज में ही शुरू हो जाती है। डिफरेंट डिफरेंट लोगों के लिए थोड़ा आगे पीछे होगा, बट ऑलमोस्ट ऐसे ही होते हैं। शिव शक्ति इस टाइम पे बैलेंस होने लगते हैं, गॉड पे इतना ट्रस्ट हो जाता है, आपको पता है कि गॉड जो भी कर रहे हैं आपके अच्छे के लिए कर रहे हैं। आप सेल्फ लव के तरफ अट्रैक्ट होते हो, अपने आप में एनर्जी इन्वेस्ट करते हो। इस टाइम पे ही फर्क नहीं पड़ने लगता है कि वो आए ना आए, क्योंकि आप इनर यूनियन पाने लगते हो। सेवन स्टेज में आपके इनर यूनियन होने लगता है। आप जैसे जैसे फिफ्थ स्टैंडर्ड से सिक्स्थ पे जाते हो तो डीएम आपको मिरर करते हैं। जो भी डीएफ पहले अवेकन होके ये सारे काम किए, तो डीएम अकॉर्डिंग टू आप जैसे जैसे आपके इश्यूज हील करते हुए आगे बढ़ते हो, वो भी अपने इश्यूज को हील करने लगते हैं। उनका एंगर इश्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, तो वो धीरे धीरे उनका भी कम होने लगता है। सेवन स्टैंडर्ड से कंप्लीट आगे बढ़ते हो, डीएम आए नहीं आए फर्क नहीं पड़ता, ये फीलिंग आने लगती है। आए तो कंप्लीट बैलेंस होके आए, आए तो पहले वाला हरकत और ना करें, क्योंकि आप अपने जो दर्द, जो तकलीफ, जो पेन, जो सब झेल के आगे आए हो, आप वापस उस जगह पे कतई नहीं पहुंचना चाहोगे। तो डीएम भी आए तो डिवाइन मैस्कुलिन बन के ही आए, ठीक है। तो ये फीलिंग आपके अंदर बैठ जाती है। कंप्रोमाइज नहीं करोगे, ये चीज़ आपको अच्छा लगता है और आपको लगता है अकेले रह लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वो दर्द वाली, वो पेन वाली सिचुएशन में फिर वापस नहीं जाना है। अब जब आप एट स्टेज में पहुंच जाते हो, सेल्फ लव में रहते हो, म्यूजिक सुनते हो, डांस करते हो, गो विद द फ्लो, अकेले रहते हो, ये फिर आपको ना अकेले रहना अच्छा लगेगा। आपको बात करना है तो लगेगा मैं गॉड से बात करूं, क्योंकि वो एनर्जी से बाहर निकलने को आपको मन नहीं करेगा, क्योंकि आप अभी समझ चुके हो कि क्या होते हैं अदर एनर्जीज और क्या होता है गॉड लव, गॉड फ्रिक्वेंसी। खुश रहते हो, हाई वाइब्रेशन में रहते हो, मस्त मौला टाइप के, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, कुछ भी हो रहा हो मैं तो खुश हूँ, कोई डांट रहा है, कोई चिल्ला रहा है, कोई परेशान कर रहे है, लेना देना ही नहीं है, मैं तो खुश हूँ। मतलब एट स्टेज में आप चल रहे हो तो एकदम आप बैलेंस हो चुके हो, आपका अब इनर यूनियन भी आप महसूस कर रहे हो। तो इस टाइम पे क्या होता है, आप ऑल ऑफ सडन बैठे हो, ठीक है, तो आप देखोगे अरे मेरे डीएम तो इस तरह से बैठा रहता था, मैं भी बिल्कुल वैसे बैठी हूँ। वो जैसे कट टू कट बात करते थे, आप भी बिल्कुल वैसे ही बात करने लगे हो।
इमोशनली भी ठीक है, हो जाएगा, पॉजिटिव रहो, सब अच्छा होगा। लाइक इस तरह से आप अपने आप को फील करोगे, अरे ऐसे तो वो वो भी बात करते थे। फिर अचानक से आपको लगेगा कि जैसे आप आंख बंद कर रहे हो, म्यूजिक सुन रहे हो, तो वो कैसे म्यूजिक को फील करते थे, तो आप भी वही सेम सोल डांस कर रहे हो। लाइक आप म्यूजिक को फील कर रहे हो, आंख बंद करके सुन रहे हो और झूम रहे हो, ठीक है। तो आपको अचानक से लगेगा अरे वो तो एग्जैक्टली ऐसे ही करता था। मतलब इस टाइम पे आपकी यूनियन हो चुकी है और इनर डीएमडीएफ यानी शिव शक्ति आपके कंप्लीटली बैलेंस हो चुकी है। इस टाइम पे आपके जो राइट ब्रेन है और लेफ्ट ब्रेन है, दोनों में एक कनेक्शन बनती है, रेनबो ब्रिज। आपको ड्रीम में या मेडिटेशन में दिखाई दे सकता है, एक पूल है, पूल के एक तरफ कोई और, एक तरफ आप, ऐसा फील हो सकता है कि ब्रिज बन रहे हैं, ठीक है। रेनबो दिखाई देगा नेचुरल, मतलब थ्री डी में भी आप आसमान की तरफ देखोगे तो आपको रेनबो के साइन, रेनबो के सिम्टम्स, बहुत सारी चीज़ें आपको इस टाइम पे दिखाई दे रहा है। तो आपके रेनबो ब्रिज बन रहे हैं इनसाइड इन your brain. ये बहुत पॉजिटिव साइन होता है। तो उसके बाद आप कंप्लीट इनर पीस फील कर रहे हो, परमानंद अवस्था में आप पहुंचने वाले हो, समाधि अवस्था के जो सिचुएशन होगी वहां तक आप पहुंचने वाले हो। आपको सब कुछ क्लियर पिक्चर समझ में आने लगता है, आप अलाइन होने लगते हो अपना बॉडी, माइंड एंड सोल के साथ। दुनिया आपको ब्यूटीफुल लगने लगती है, सब कुछ आपको सुंदर लगने लगता है। आपका इंट्यूशन पावर जो है बहुत हाई हो जाएंगे। आपको समझ में आने लगता है होने वाला कुछ सिचुएशन, किसी के साथ कोई घटना घटने वाली है तो आपको पता चलने लगेगा, जैसे डिवाइन आपको खुद बता देंगे। आपके कंप्लीट पीस में आ जाते हो, इनर पीस में आप आ जाते हो। डीएम से भी टेलीपैथी कनेक्शन बना लेते हो, डीएम के एनर्जी फील करते हो कि वो इस वक्त कैसे फील कर रहा है, तो आप अचानक खुश हो तो आपको लग रहा है कि ये खुशी का कारण वो है, और क्योंकि आप हील हो चुके हो, आप खुश हो, तो नेचुरली उनको अच्छी पॉजिटिव वाइब्रेशन मिल रहा है, तो वो भी इनर पीस में आ जाते हैं। तो इस टाइम पे फिर वो भी एकदम खुश खुश रहने लगते हैं, उनके भी इश्यूज हील हुए होते हैं, उनके अवेकनिंग तो पहले ही स्टार्ट हो जाती है, पर उनके भी इश्यूज धीरे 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 कम होते हैं, क्योंकि आप उनके फिफ्टी परसेंट इनर वर्क तो कर ही रहे हो। Stage number nine, complete focus inner world पे हो जाता है। आपको समझ में आ जाता है कि मुझे सबसे पहले मेडिटेशन करना है, रह ही नहीं सकते आप बिना मेडिटेशन के, आपको मतलब बेचैनी होने लगेगी एक दिन भी मेडिटेशन नहीं किए तो। नाइन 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 तो ओल्ड सेल, ओल्ड साइकिल, जगह परिवर्तन हो, सिचुएशन परिवर्तन हो, है ना, बहुत सारे सिचुएशंस भी एंड हो जाएगी लाइफ से, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चले जाएंगे कम्प्लीटली, तो ये सारे कंप्लीशन आपके लाइफ में आने लगे, तो ये एंड ऑफ the cycle. तो आप अभी न्यू बिगिनिंग की ओर एकदम पहुंच रहे हो।
अब आप एकदम self confidence, inner power, okay, और आपका सोल मिशन जो भी है उसके ऊपर काम कर रहे हो। हो सकता है आप कभी बचपन से राइटिंग किए ही नहीं, ठीक है, लेकिन आप अचानक स्टोरी लिखने बैठ जाओगे, अचानक कविता लिखने बैठ जाओगे। जो टैलेंट आपके कभी आपने सोचा कि है ही नहीं, वो सारे चीज़ें आपके डेवलप होने लगेंगे। तो ये समझ जाना आप नाइन्थ स्टैंडर्ड क्रॉस कर रहे हो। टेंथ स्टैंडर्ड, जब आप टेंथ स्टैंडर्ड में जाते हो, ग्रो, आप और ग्रो करते हो और आपके उन्नति होते हैं। आपके लाइफ के अब न्यू बिगिनिंग हो चुकी होती है। सब कुछ नया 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 होने लगता है। जिस भी काम में हाथ रखो सक्सेस आने लगती है। अब आपके साथ सब कुछ पॉजिटिव और पॉजिटिव और पॉजिटिव ही होने लगती है। बहुत सारे नॉलेज इकट्ठा कर चुके होते हो। हो सकता है आप अपना चैनल खोल दो यूट्यूब में, नॉलेज शेयर करने लग जाओ, आसपास के लोग हैं उनको भी सिखाने लग जाओ। ये काम तो हम पहले से ही करते थे, सिखाने लग जाते थे, तो इस टाइम पे आप ज़्यादा करते हो, नॉलेज देते हो घर में, फैमिली में, फ्रेंड सर्कल में, जो नीडी है, जो जिसको ज़रूरत है, जो ज्ञान है, आप शुरू हो जाते हो ज्ञान बांटने। ये आप समझ जाना आप टेंथ स्टैंडर्ड में पहुंच गए हो। इलेवेंथ स्टैंडर्ड, टेन के बाद इलेवन न्यू बिगिनिंग ही जानते हैं हम लोग, वन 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 है ना। तो इस टाइम पे आपके साथ नए नए सब कुछ होने लगता है। जो भी आप काम कर रहे हो आपको ऑफर्स आने लगते हैं, आप हमारे साथ काम कीजिए, तो पॉजिटिव पॉजिटिव आपके इंटरव्यूज़ के कॉल्स आएंगे, अच्छी जॉब लग जाएगी। ये सारे चीज़ें आपके अब पॉजिटिवली होके ही रहेगी। ये अब आपके साथ अबंडेंस है ना, बहुत सारे प्यार, डिवाइन लव, ये सब आपके ऊपर बारिश होने लगेगी। ये सब आपको अब मिलना है। तो आप समझ जाओ आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हो और आप अच्छे से इनर वर्क करते हुए आगे बढ़ रहे हो। आपके पहले कुंडलिनी एक्टिवेशन भी हो जाती है जब आप चक्रास कंप्लीटली कर लेते हो। एट स्टैंडर्ड में जब आप पहुंचते हो ना, कुंडलिनी जागरण भी आपकी शुरू हो जाती है। ये जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हो, आप कंप्लीटली पीस में होते हो। ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपके पीस आप किसी भी कीमत पर नहीं खोते हो। आप हायर वाइब्रेशन में पहुंच चुके होते हो, ठीक है। अब आपको छोटी छोटी बातों में, उन सब बातों में गुस्सा आएगा ही नहीं। हाँ, भयानक कोई कुछ गलती कर रहा है जिसे इंटरप्ट करना ज़रूरी है, तब आप महाकाली बन सकते हो, गुस्सा कर सकते हो। लेकिन नॉर्मली आपको और गुस्सा नहीं आएगा। जो भी आपका सुबह से शाम का रूटीन रहेगा आप बहुत अच्छे से फॉलो कर रहे होते हो और एकदम खुश रहते हो। तो आप समझ जाओ आप पहुँच गए इलेवेंथ स्टैंडर्ड में। इस टाइम पे डिवाइन टेस्ट बहुत होती है। डिवाइन आपके लिए अच्छे अच्छे संबंध, रिश्ते भेजेंगे कि आप शादी कर लो, तो आप उस टाइम पे अवश्य नहीं करोगे, because आपको पता चल जाता है मुझे घर वापस जाने के लिए, वो भी अपने डीएम को साथ में लेके अपने विंग्स पाने के लिए इतना मेहनत कर रही हूँ, ना कि किसी और से शादी करके कार्मिक अकाउंट्स बनाने के लिए। तो ये आप जान चुके होते हो, तो आप नेचुरली डिवाइन टेस्ट में पास हो जाते हो। तो जैसे ही आप इस डिवाइन टेस्ट में पास हो जाते हो, डिवाइन भी हैप्पी हो जाते हैं, डिवाइन भी समझते हैं कि चलो ये एकदम अब घर वापस आने के लिए तैयार है। फिर आपके final destination, final twelve stage, आप कंप्लीट कनेक्शन फील कर पाओगे डिवाइन के साथ। डिवाइन से बात करके, डिवाइन से परमिशन लेके हर काम करना शुरू कर दोगे। अब आपको पता है कि बस सब कुछ तो डिवाइन ही है, जो होगा द बेस्ट होगा। आगे का लाइफ लीड करने के लिए एकदम तैयार हो जाते हो। सबके हाईएस्ट गुड के लिए बेस्ट हो रहे हैं, तो आप भी अपना बेस्ट करने की कोशिश करते हो, आप भी अपना सब कुछ हाईएस्ट गुड के लिए करने लगते हो। कंप्लीट समाधि अवस्था यानी परमानंद अवस्था में फ्रॉम इनसाइड पहुँच जाते हो। तो ये हो जाती है आपकी ट्वेल्व स्टेज। बिल्कुल अपने में ही रहते हो, अपने आप में ही रहते हो, किसी के साथ कोई भी आर्गुमेंट या किसी में आप उलझोगे नहीं इस टाइम पे, because आपको कम्प्लीटली पता रहता है मेरा एनर्जी अलग है, कौन सा क्या एनर्जी है, क्या कौन है, आप सब कुछ समझ चुके होते हो। इस टाइम पे आपको कोई क्रेविंग नहीं रहेगी कि उनका कॉल नहीं आया, डीएम कैसे है, क्या है, आप आंख बंद करके डीएम से बात कर लोगे, आप उनका एनर्जी एक सेकंड में फील कर लोगे, पिक कर लोगे और आप अकॉर्डिंग टू that अपने एनर्जी को बैलेंस करके आगे बढ़ते रहोगे। डीएम भी इस टाइम पे बहुत खुश होते हैं, वो भी मिरर ही कर रहे होते हैं आपको, तो उनके भी जो सिचुएशंस होते हैं, अप्स एंड डाउन्स होते हैं, उसके साथ साथ मतलब वो भी बैलेंस में आ जाते हैं कम्प्लीटली, उनको भी सब कुछ समझ में आ जाती है। और फिर आप मतलब इनर टेलीपैथी करते रहते हो, डिवाइन से बात कर सकते हो, डिवाइन से सारे आ, मतलब जो भी आपको जानना है, नॉलेज लेना है, आप जो बताओगे डिवाइन अब आपको डायरेक्ट बात करने लग जाते हैं। आप सेल्फ लव को इतने अच्छे से समझ चुके होते हो कि आप खुद ही प्रेम बन जाते हो। ठीक है, आपको प्रेम ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आप जहाँ जाते हो वहाँ पे स्वर्ग जैसे महसूस होने लगते हैं। आप मतलब इस टाइम पे आपके बहुत सारे ऐसे गुण आ जाते हैं, जैसे आ, कोई पेड़ अगर मर जा रहा है, कोई पेड़ में अगर जान नहीं है, तो आप अपने हाथ से उसको हीलिंग दे के बचा सकते हो।
या किसी को पेन हो रहा है, किसी को तकलीफ हो रही है, कोई दर्द में है, तो अगर आप अपना हाथ भी उन पे रख दो तो भी वो रिलीफ फील करेंगे। प्रोटेक्शन में रहते हो एंजल के और आप अच्छे से एक स्ट्रॉन्ग फील्ड बना लेते हो, आपका ऑरा अब बहुत खिलने लगता है, मतलब 12 फीट 16 फीट है ना, बहुत दूर तक आपके ऑरा फैलने लगते हैं। आप एक लाइट बन चुके होते हो, आप प्रेम बन चुके होते हो, तो कंप्लीट डिवाइन फेमिनाइन आप बन चुके होते हो। तो इस टाइम पे आपको मिलता है डिवाइन के तरफ से इंडिकेशंस एंड रिजल्ट। फिर वो इंडिकेशंस तो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया ही था। तो इस तरह से फिर आपको आपके हिसाब से डिवाइन आपको मार्क्स देंगे, रिजल्ट देंगे, एबंडेंस देंगे, लव देंगे और फाइनली आप अपने डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए तैयार हो जाते हो। आपका जर्नी कंप्लीट हो चुकी होती है। अब डिवाइन गाइडेंस में आप चलोगे, सोल मिशन करोगे, आगे का वर्क करोगे, फिर तो जो भी आपके लाइफ में है, डीएम से शादी, हनीमून वगैरह वगैरह, वो तो होना ही है, क्योंकि डीएम को तो वापस आना ही है, वो तो आएंगे अकॉर्डिंग टू उनके कर्मा। फिर आप खुश हो जाओ, फिर इस धरती में आप अच्छी लाइफ को लीड करो और फिर अपने डायमेंशन में खुशी खुशी वापस जाने के लिए भी तैयार हो जाओ। Thank you so much. आशा करती हूँ आप सबको मेरा ये वीडियो बहुत अच्छा लगा।